दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उन सेलर के लिए जो अमेज़न पे सेल करते हैं और जिनका रिटर्न बहुत ज़्यादा आता है और रिटर्न आने की वजह से उनका जो प्रॉफिट है वो बहुत कम हो जाता है। तो मैं इस वीडियो में आपको कुछ प्रैक्टिकल तरीका बताऊँगा जिसको अगर आप देखेंगे और समझेंगे अच्छे से, इस वीडियो को पूरा आपको देखना पड़ेगा तभी आप समझेंगे इस बात को, और कुछ जेन्युइन तरीके बताऊँगा जिसको आप इम्प्लीमेंट करके अपनी बिजनेस के ऊपर तो आपका जो रिटर्न है वो बहुत कम कर सकते हो और आपका जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज कर पाएंगे। सो वीडियो को देखते रहिए और अगर आप नए हो इस चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।
दोस्तों आपको दिखाने के लिए मैं अपने सेलर सेंटर से कुछ स्क्रीनशॉट लिया है जो आपको अच्छे से दिखा पाऊंगा। सो, तो रिटर्न को कम करने के लिए या रिटर्न किस वजह से हो रहा है आपका, ये सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा रिटर्न को कम करने के लिए। तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेलर सेंटर में परफॉर्मेंस के अंदर, और परफॉर्मेंस के अंदर जाने के बाद आपको मिलेगा वॉइस ऑफ द कस्टमर, और वॉइस ऑफ द कस्टमर में जब आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा, और इसमें से इससे पहले ये देखो फुलफिल बाय सेलर लिखा है, फिर इससे पहले आपको एस के I D दिखेगा, देन उसके सामने आपको दिखेगा जो प्रोडक्ट का टाइटल है, आइटम टाइटल वो है, तो वो सब मैंने क्रॉप कर दिया यहाँ पे। ये पेज आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। देखिए very poor, very poor, poor, fair, और फिर नीचे है आपका गुड, एक्सीलेंट। तो आपको देखना पड़ेगा टॉप रिटर्न रीज़न, किस रीज़न से आपका प्रोडक्ट आ रहा है। कुछ यहाँ पे होगा रीज़न जिसको आप कंट्रोल कर सकते हो, कुछ रीज़न होगा जो आप कंट्रोल नहीं कर सकते। तो गाइस देखो, सबसे पहले यहाँ पे देखो जो प्रोडक्ट सेल हुआ है उससे कितना ज़्यादा रिटर्न आया है, 66.67% हमारा रिटर्न हुआ है, 50% रिटर्न हो रहा है इस रीज़न की वजह से। तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ आगे। रॉन्ग आइटम वाज सेंड, तो रॉन्ग आइटम वाज सेंड, ये जो सेलर प्रोडक्ट जब शिप करते ये हमारे हाथ में है कि प्रोडक्ट हम सही एग्जैक्टली प्रोडक्ट जो कस्टमर ने ऑर्डर किया उसी को हम शिप करें। कई बार क्या होता है हम लोग पैकिंग करने के लिए कोई आ, बंदे को रखते हैं काम पे, तो वो मिस्टेक हो जाता है उनसे, क्योंकि कोई सेलर नहीं चाहेगा कि जानबूझ के हम अपनी प्रोडक्ट को डिफरेंट आइटम भेजें ताकि हमारा जो प्रोडक्ट है वो रिटर्न आया और हमें लॉस उठाना पड़े। तो इस चीज़ को आप नोटिस कर पाएंगे, रॉन्ग आइटम वाज सेंड, इसको आप कंट्रोल कर पाएंगे अपने साइड से। देन उसके बाद एक आता है डिफेक्टिव आइटम। अगर कोई आप ऐसे इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम भेज रहे हो या टॉयज़ वगैरह है या कुछ आ, किचन के रिलेटेड आइटम है, तो उसमें क्या है आप उसको चेक करके फिर भेज सकते हो ताकि जो कस्टमर है उसको डिफेक्टिव आइटम ना मिले। ये सब आप देख रहे पा रहे हो ना, इसको मैंने ऑलरेडी डिलीट कर दिया, या जो प्रोडक्ट है उसका क्वालिटी ख़राब है एकदम, जिसको मैं चाह के भी मैनेज नहीं कर पाता। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मान लो कोई एक प्रोडक्ट है जिसका मैंने 20 पीस लेके आया सेल करने के लिए, और 20 पीस लेके आया सेल करने के लिए, फिर उसको लिस्ट किया और कस्टमर ने जब ऑर्डर किया तो कस्टमर ने भी देखा डिफेक्टिव है, और मैंने जो 20 पीस क्वांटिटी परचेज़ किया था तो उसमें से लगभग मेरा 8-9 पीस डिफेक्ट निकला। तो फाइनल मेरा जो प्रोडक्ट था वो 13 पीसेस। तो इसको जो प्राइस है उसको मैनेज करने के लिए ऑब्वियसली मेरा इस प्राइस को इंक्रीज़ करना पड़ेगा।
और इस वजह से सेल भी कम होता है। तो इसलिए मैंने इसको डिलीट कर दिया क्योंकि उसका क्वालिटी आता ही सामने से ख़राब है। तो ये चीज़ को आप मैनेज कर पाएंगे, जिसको इसको मैंने देख के मैं मैनेज करता हूँ अपना जो रिटर्न है उसको। फिर परफॉर्मेंस और क्वालिटी नॉट एडिक्वेट, तो इसमें कस्टमर को क्या है, कई बार हम लोग प्रोडक्ट भेज देते हैं और कस्टमर को नॉलेज नहीं है कि उसको कैसे यूज़ करे या जो उसका परफॉर्मेंस है। मान लो कोई आपने एक ब्लूटूथ स्पीकर सेल किया तो उसका जो साउंड है वो कस्टमर को उतना अच्छा नहीं लग रहा है, तो फिर कस्टमर उसको रिटर्न करेगा और उसका उसका उस टाइप का रिटर्न जो है कस्टमर को अगर पसंद नहीं आ रहा है तो परफॉर्मेंस और क्वालिटी नॉट एडिक्वेट तो इसमें आएगा। इस चीज़ को भी आप मैनेज कर सकते हो। इसमें से डिफेक्टिव आइटम तो डेफिनेटली आप कर पाएंगे, रॉन्ग आइटम भी आप कर पाएंगे। इस ये इसको जो परफॉर्मेंस और क्वालिटी नॉट एडिक्वेट ये कुछ हद तक आप मैनेज कर पाएंगे, क्योंकि एक प्रोडक्ट सब कस्टमर को पसंद आएगा एक ही टाइप का, ऐसा तो नहीं होता ना, आप किसी को सबको खुश नहीं कर सकते एक साथ। देन इसके बाद मिसिंग पार्ट्स और एक्सेसरीज, अगर आप कोई ऐसे कॉम्बो आइटम भेज रहे हो और तो इसमें क्या होता है आपका मिसिंग होने का चांसेस, या कस्टमर ने पाँच छः क्वांटिटी ऑर्डर किया और आपने उसमें से एक दो क्वांटिटी आपने कम करके भेज दिया, तो इसमें भी आपको ऐसा हो सकता है मिसिंग आइटम कस्टमर को मिल सकता है। तो मोस्टली इसी रीज़न की वजह से आपका जो है रिटर्न एक्स्ट्रा आता है। अभी क्वालिटी कस्टमर को अगर पसंद नहीं आ रहा है तो वो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि सब लोगों को आप वो खुश नहीं कर सकते। लेकिन एक दो तीन चार, इन चार चीज़ों को आप बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज कर पाएंगे। और आपको मैं एक टेक्निक बता देता हूँ जो हम लोग अभी यूज़ करते हैं। क्या है, कोई आपका एक प्रोडक्ट है उसके ऊपर आप एस के यू लगा दीजिए एम आर पी लेवल के साथ, और जिस प्रोडक्ट को जिस बॉक्स में रखेंगे उसमें भी आप एस के यू लगा दीजिए। उससे क्या होगा, जो भी आपका पैकिंग करेगा आप उसको बस बोल देना कि जो आपको इनवॉइस आएगा उसमें जो एस के यू रहेगा, उस बॉक्स में जो एस के यू रहेगा उसको देख के वो निकाल के डाल दे। अभी उसके अंदर जो भी रहे उसको देखने से या पूरा टाइटल पढ़ने से उसको कोई मतलब नहीं है, वो बस एस के यू मैच करेगा और पैकेट को अंदर कोरियर बैग के अंदर डालेगा। तो इससे क्या होगा, आपका जो मिसिंग आइटम या मतलब रॉन्ग आइटम है कस्टमर के पास जाता है वो नहीं जाएगा। तो हम लोग भी ऐसे ही पैकिंग करते, बहुत इजी है, बहुत टाइम बचता है, पूरा टाइटल पढ़ो फिर समझो, ये सब बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर पसंद है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching, bye.